Hello guys, welcome to Kittu dream house. Friends, आज मैं आपको दिखाने वाली हूँ अपनी स्मॉल सी गार्डन। देखिए कितनी हरी भरी सी है और ये गन्ने से लेकर के आठ दस ग्रो बैग्स तक आपको दिखाने वाली हूँ। और ये जितने भी ग्रो बैग्स हैं आप देख रहे हो ना, कितने ग्रीन ग्रीन भरे भरे से हैं। इनमें जैसे कि लगी हुई है बंद गोभी, ब्रोकली, फूल गोभी और उनके इर्द गिर्द लगी हुई हैं मूलियाँ, सलगम और बीच में ही किसी में टमाटर। ये वाला तो नीचे से थर्माकोल के बॉक्स से लगा हुआ है और चार फीट लंबी होगी है ये बेल टमाटर की। और देखिए हर ग्रो बैग्स में बंद गोभी और फूल गोभी, ब्रोकली के बूटे लगे हुए हैं, इर्द गिर्द उनके मूली सलगम लगे हुए हैं। और ये ग्रो बैग्स का साइज है बारह बाई पंद्रह। और ये देखिए टेन के जी की आटे की पॉली बैग है, इन्हीं के साइज के ये ग्रो बैग्स हैं। तो देखिए आप देख रहे होंगे इनमें मूलियाँ सलगम भी कितने अच्छे हुए हैं। और ये वाला जो देख रहे हो गोभी का बूटा, ये मैंने बहुत लेट लगाया इसमें भी, क्योंकि ये जो है ना मेरे पास पौध मैंने खुद ग्रो की थे सीड्स जो हैं गोभी के, आपको मैंने बताया था पिछली बार। और ये देखिए दूर से आपको दिखा रही हूँ कि ये मैं तोड़ करके, क्योंकि आपको हरियाली भी दिख रही है सारी, कितनी हरियाली हुई हुई है, ग्रीन ग्रीन एकदम लीफ दिख रहे हैं आपको सारे सब्जियों के। और ये देखिए मैं बैंगन तोड़ रही हूँ, बड़े वाली बैंगनी मैंने तोड़ी है जो कितने बड़े बड़े से बैंगन थे। और ये वाले बैंगन का भी साइज काफ़ी अच्छा है। और आप देख रहे हो जब ये छोटे होते हैं ना तो काफ़ी डार्क ब्लैकनेस में पर्पल कलर इनका होता है, और जैसे ही तोड़ने के हो जाते हैं कलर थोड़ा लाइट सा हो जाता है। और यहाँ जो जड़ में मैं देख रही हूँ, यहाँ से मैंने चार बैंगन तोड़े थे। और ये देखिए मैं एक ही बूटे ये दिखा रही हूँ, और इसी तरह के बेल टाइप के ये बूटे छह बूटे हैं मेरी गार्डन में। और ये वाला दूसरा बैंगन है, ये थोड़ा लाइट थोड़ा येलो में इसका बूटा है, ये सॉरी बैंगन है, और काफ़ी अच्छा साइज है इसका भी। और ये वाली बैंगनी का देख रहे हो बूटा आप, ये जादुई बैंगन है, जादुई बैंगनी का बूटा है। इस पे देखना आप हमेशा इस पे बैंगनी लगी होती है। और जैसे एक दिन इलेक्ट्रिशियन भैया जो हमारे, हमने एक ही भैया है जो हमारे घर में आते हैं, आ, कुछ ख़राब हो जाता है या लाइट का कोई काम कराना हो, वो भैया की भी वाइफ बहुत पसंद करती है मेरी वीडियो, और वो भैया भी बहुत पसंद करते हैं। और जब भी वो भैया आते हैं हमेशा यही कहते हैं मुझे तो बस ऑर्गेनिक सब्जी दे दीजिए, और जो मुझे पड़ता है लगता है लगा हुआ होता है मैं तोड़ करके भैया को ज़रूर देती हूँ। तो देखिए गाइस ये बैंगनी बैंगन मैं बनाने वाली नहीं हूँ, ये मैं या तो अपनी सिस्टर को दे करके आऊँगी जो मैं न्यू गार्डन कर रही हूँ सिस्टर की तैयार, या फिर अपनी किसी फ्रेंड को दूंगी या पड़ोस में दूंगी। मैं आज बनाने वाली हूँ साग। कुछ इस तरीके से हर बैंगन के बूटे से तोड़ करके सब्जी तैयार हो जाती है।
और ये देखिए मोंटी पे जो मैंने मेथी लगाई हुई है, आप देख रहे हो मेथी कितनी अच्छी हुई है। देखने में आपको लग रहा होगा कि जैसे खेत में लगी है। और ये बत्थू जगह जगह लगा हुआ है, एक गुच्छी के लगभग बाथू निकलाता है मेरे ग्रो बैग्स में से, क्यारी में से, या फिर दो थर्माकोल के लगाई हुई है मैंने। थर्माकोल में पालक, सरसों, धनिया, ये सब उनमें बीच बीच में बत्थू भी होता है। और आपको देखिए दिखा रही हूँ मैं कि ये कैसे मैं कट कर रही हूँ। आपको लग रहा है ना एकदम से जैसे कि हम खेत में से काट रहे हैं ये मेथी, बस फर्क इतना है खेत में दराती से काटते हैं और यहाँ मैं सीजर से काट रही हूँ, क्योंकि मिट्टी इसमें बहुत कम है ना, जिसमें मैंने ये मेथी ग्रो की हुई है। आपके सामने ही किया मैंने। जब मैंने ये मोंटी पे खेत बनाया था, आपको दिखाया था कि खेत बनाएंगे मोंटी पे, उस वाली वीडियो में आपने देखा ही होगा किस तरीके से मैंने इसको ग्रो किया था। जैसे इधर मेथी है, जहाँ पे मेथी है इसकी बगल में धनिया है, उसके आगे चने का साग है। और चने का साग अब मैंने कल ही तोड़ा था, किसी फ्रेंड्स को दिया था, काट करके आए थे और वो कहते मैं आलू में डाल के बनाती हूँ, तो मैंने उनको कट करके दिया था। और ये देखिए ये मैं मेथी काट रही हूँ। आज मैं मेथी और सरसों ये सब काट करके साग बनाऊंगी। पालक, सरसों, मेथी और ये लहसुन की भूखें और प्याज की भूखें भी मैं एक गुच्छी के बराबर तोड़ लेती हूँ अपने एक एक दो दो जहाँ जहाँ लगे। देखिए टू गुच्छी के बराबर ये मेथी है। और ये सरसों भी यहीं पास में जो थर्माकोल के बॉक्स है उनमें से कट की है। और ये देखिए बाल्टी, जैसे बाल्टी टूट गई थी ना, जहां तक वो टूटी थी वहां से लेकर के मैंने इसको गर्म चाकू करके कट कर लिया था। और इसमें इर्द गिर्द मैंने सरसों ग्रो कर दी थी और बीच में गोभी का बूटा लगाया हुआ, देख रहे हो आप, एक गुच्छी के बराबर जैसे इनमें से निकल आती है सरसों। तो देखिए जगह जगह से तोड़ा मैंने सरसों, ये देखिए सरसों तोड़ी है। और ये देखिए मेथी है, मेथी भी मैंने कितने अच्छे से आपको तोड़ करके काट करके दिखाई। और ये पालक होगी है, बीच में इनके बत्थू भी है। और देखिए सरसों, सरसों देखिए कितनी सारी होगी है। ये थर्माकोल के बॉक्स से और ग्रो बैग से, बाल्टी से, इधर उधर से मैंने इनको कट किया है। जैसे कि सरसों के एक एक दो दो दाना अगर आप हर ग्रो बैग्स में गिरा देंगे जहां पे जगह लगती है, आप देख रहे हो कुकर भर के साग बनेगा। चार गुच्छी के बराबर ये साग है और छांटने की जरूरत नहीं है इसको। जैसे मैंने कट किया एज it is इसको वॉश कर लूंगी और फिर कटिंग कर लूंगी। कुछ इस तरीके से देखिए हर ग्रो बैग्स में, गमले में, जहां भी जो भी आपने लगाया हो उनमें एक एक दो, एक एक दो दो दाना अगर आप सरसों का डाल देते हैं तो इस तरीके से आप उसमें से साग तोड़ सकते हैं। और ये देखिए जैसे ये एक प्याज की भूख दिखा रही हूँ आपको, एक ही प्याज पे इतनी सारी भूखें हैं और अगर हम ऐसे ही पाँच छः प्याजों से तोड़ेंगे, ये भूखें काटेंगे तो एक गुच्छी के बराबर ये प्याज की भूखें निकलेंगी और ये साग में बहुत ज़रूरी होती हैं, इससे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। जैसे प्याज की भूखें और लहसुन की भूखें, इससे बहुत अच्छा साग बन जाता है। तो ये साग जो बनाएँगे और खाएँगे, इतना टेस्टी बनेगा कि जो हम आम रेहड़ियों से साग लेते हैं, उनसे कहीं गुना जा कर के ये अच्छा बनता है, साग कहीं गुना अच्छा बनता है, बहुत टेस्टी बनता है। और तुरंत काट करके अगर बनाते हैं, हम यहीं पे बनाऊँगी चूल्हे पे, जैसे पिछली वीडियो में दिखाया था, लेकिन बनाते हुए की वीडियो नहीं डालूँगी क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है। और ये मैंने देखिए यहाँ पे गाजर के बीज डाले हुए हैं, ये भी काफ़ी अच्छी हो रही है। और ऐसे ही मैंने तीन चार जगह डाले हुए हैं गाजर के बीज, बस देखने में अच्छे लगते हैं। गाजर, मूली ये सब तो बाहर से बहुत सस्ती मिल जाती हैं आजकल, बट मैं यहीं से ही अपने ग्रो बैग से ही सारती हूँ, बाहर से नहीं लाती हूँ। कभी लानी पड़ती हैं तो गाजर जैसे जूस बनाते हैं तब लाते हैं, अदरवाइज़ खाने के लिए तो मैं यहीं से खाती हूँ तोड़ करके। और मुझे अच्छा लगता है ऐसे फाड़ करके अगर हम वॉश करके उसको खाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। और बैंगन कुछ इस तरीके से सारी गार्डन में लगे हुए हैं, सारी गार्डन में देखिए फ्लावरिंग कितनी अच्छी आ रखी है। बहुत अच्छे लगते हैं जब बैंगनों के बूटों पे जो है फ्लावरिंग आती है, बैंगन आते हैं। देखिए इस तरीके से सारे बूटे जो हैं, छः सात बूटे हैं ये, जो इस तरीके से बेल के रूप में है, एक ही एक ही नक्शा बना हुआ है इन बूटों का और काफ़ी अच्छे बैंगन इनके ऊपर आते हैं। तो गाइस शिमला मिर्च भी आगे को तैयार है आने वाली, और हरी मिर्च का भी मैंने अभी वीडियो नहीं दिखाया आपको, लेकिन दिखाने ही वाली हूँ बहुत जल्द। अगर आपको इस वीडियो में कुछ अच्छा लगा हो या फिर कुछ आपने रीस की हो, जैसे कि आपने लगाने की, नहीं भी ज़्यादा गैस इधर उधर चार चार ईंटें रख लीजिए, बीच में कोई तरपाल या बोरी वगैरह बिछा करके उस पर आप थोड़ी हल्की मिट्टी डाल के आप सरसों, मेथी, पालक, धनिया तो ग्रो कर ही सकते हैं। तो ऐसे देखिए टमाटर की बेलों पे देखिए टमाटर कितने तोड़े हैं मैंने, टमाटर बहुत तोड़ती हूँ मैं, टोकरी भर भर के टमाटर तोड़ती हूँ, मगर यही है ना गाइस, थोड़ी थोड़ी सी वीडियो बनाऊंगी तो लंबी हो जाती है। Okay guys.